Hello everyone, this is Nishu and you are watching unusual way. तो गाइज आज बात करेंगे हम पॉलिटिकल साइंस का chapter number 1 the end of bipolarity के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। सो इस चैप्टर से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं इंक्लूडिंग ऑल कॉन्सेप्ट्स, सभी क्वेश्चंस को इसमें इंक्लूड करा गया है। इवन प्रीवियस ईयर में भी आए हुए हैं वे क्वेश्चंस भी इसमें डिस्कस करा गया है। सो इस एक वीडियो के देखने के बाद आपके इस चैप्टर की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। Okay, so our first question is what are the features of USSR। तो ये क्वेश्चन जनरली 4 या 6 मार्क्स में पूछता है। ज़्यादातर ये जो क्वेश्चन है वो 4 मार्क्स में या तो 6 मार्क्स में पूछ सकता है, क्योंकि ये क्वेश्चन लॉन्ग में बनने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो अगर ये क्वेश्चन आता है कि what are the features of USSR, कि यूएसएसआर के फीचर्स क्या हैं, तो आप ये याद रखिए कि इसमें यूएसएसआर की पॉजिटिव क्वालिटीज़ के बारे में जानना चाहता है, ठीक है। तो अगर लॉन्ग क्वेश्चन में अगर 4 मार्क्स का क्वेश्चन आए या 6 मार्क्स का क्वेश्चन आए, आपको सबसे पहले डिस्क्रिप्शन लिखना है। अब आप डरिए मत कि डिस्क्रिप्शन ये भी लिखना पड़ेगा क्या, नहीं, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना। आपको सिर्फ जो क्वेश्चन पूछता है उससे रिलेटेड कुछ कुछ इन्फॉर्मेशन देनी होती है। जैसे अगर फीचर्स ऑफ यूएसएसआर पूछे तो आप डिस्क्रिप्शन में क्या लिखेंगे, full form of USSR, USSR के फुल फॉर्म लिख सकते हैं, अब ये तो सबको ही पता है। दूसरा आप ये लिख सकते हैं कि यूएसएसआर एग्जिस्टेंस में कब आया, तो कब आया था, रशियन रिवोल्यूशन। जब 1917 में रशियन रिवोल्यूशन हुआ उसके बाद यूएसएसआर का फॉर्मेशन हुआ। तो सिर्फ इतना सही लिखना है आपको, ठीक है। अब जैसे आप डिस्क्रिप्शन कंप्लीट कर लेंगे उसके बाद आपको फीचर्स के बारे में लिखना है, और उससे पहले आप ये बताएंगे कि features of USSR are following, मतलब ये आप हेडिंग में डालेंगे ताकि टीचर को पता चल जाए कि अब आप फीचर्स के बारे में एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। Okay, so the first point that you will describe this is favour to socialism. Okay, जब आप यूएसएसआर के फीचर के बारे में बता रहे हैं तो ऑब्वियसली यूएसएसआर कौन सी आइडियोलॉजी को फॉलो करता था, क्या क्या उसके कंट्री में था, ये सारा कुछ आपको उसमें इंक्लूड करना होगा। तो पहला पॉइंट आप बता सकते हैं कि जो यूएसएसआर था वो सोशलिज्म की आइडियोलॉजी को फॉलो करता था। अब पूरा वर्ल्ड सिर्फ दो ही आइडियोलॉजी पे चलता था, जो वेस्टर्न यूरोप था मतलब वेस्टर्न वर्ल्ड था वो तो कैपिटलिज्म की आइडियोलॉजी को फॉलो करता था, और जो ईस्टर्न वर्ल्ड था वो सोशलिज्म की आइडियोलॉजी को फॉलो करता था, जिसमें सभी चीज़ स्टेट ही प्रोवाइड कराता था लोगों को। ओके, तो ये सोशल वेलफेयर के ऊपर फोकस करता था। तो फर्स्ट पॉइंट हो गया। अब देखिए आपको करना क्या है, आपको इन सभी पॉइंट्स को लिखकर इसको 2 या 3 लाइनों में आपको सिर्फ एक्सप्लेन करना है। ओके, जैसे हम जो मैं आपको समझा रही हूँ वही आपको सेंटेंस के फॉर्म में लिखना है, ठीक है। दूसरे पॉइंट की बात करें तो दूसरा पॉइंट है it was based on the principle of equality. Okay, ओके, तो जो यूएसएसआर था वो इक्वालिटी के प्रिंसिपल पे बेस्ड था। अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि यूएसएसआर हमेशा इक्वालिटी में बिलीव करता था, तभी तो वो सारी चीज़ें, कंट्री के सारे रिसोर्सेज सभी कंट्री के सिटीज़न में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करता था। जितने भी सिटीज़न थे उन सभी सिटीजन्स को इक्वल अपॉर्चुनिटी देता था, इक्वल फैसिलिटीज़ देता था। तो ये है प्रिंसिपल ऑफ इक्वालिटी, मतलब स्टेट सब कुछ प्रोवाइड करेगा जो एक सिटीज़न को जीवन जीने के लिए ज़रूरी है, लेकिन वो सभी लोगों को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करेगा। आपको समझ में आ गया इस पॉइंट में क्या लिखना है आपको? ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट है it abolish the private property. Yes, ये भी पॉइंट आप डाल सकते हैं कि जो यूएसएसआर था उसने अपनी कंट्री में प्राइवेट प्रॉपर्टी को अबॉलिश कर दिया था। मतलब कोई भी सिटीज़न यूएसएसआर में प्रॉपर्टी होल्ड नहीं कर सकता था, प्रॉपर्टी होल्ड करना मना था। तो इस हिसाब से जो सारी प्रॉपर्टी थी वो किसके हाथ में चली जाती थी? वो स्टेट के हाथ में रहती थी, स्टेट ही उसका ओनर होता था। समझ में आ रहा है आपको? ओके, तो एक बात और, इसमें बहुत सारे टॉपिक्स, बहुत सारे पॉइंट्स डिस्कस करे गए हैं, इसमें बहुत सारे पॉइंट्स लिखे हैं, लेकिन आपको सारे याद नहीं करने हैं। आप सिर्फ ये देखिएगा कि आपका जो क्वेश्चन है वो कितने नंबर में पूछा है। अगर वो 4 नंबर में पूछा है तो आपको इन सभी में से, इन सभी पॉइंट्स में से सिर्फ 4 पॉइंट्स ही लिखने हैं। डिस्क्रिप्शन तो आपको लिखना पड़ेगा, लेकिन अगर 4 मार्क्स का क्वेश्चन है तो आप सिर्फ 4 पॉइंट्स लिखेंगे। लेकिन अगर आपका क्वेश्चन 6 मार्क्स का है तो आपको इन सभी पॉइंट्स में से कोई से भी पॉइंट्स उठा लीजिए, इन सभी में से आपको 6 पॉइंट्स लिखने हैं। ओके, तो आप ये सोच लीजिए कि अगर 4 मार्क्स का आता है तो 4 पॉइंट्स लिखने हैं, 6 मार्क्स का आता है तो 6 पॉइंट्स लिखने हैं। और डिस्क्रिप्शन आपको अलग से लिखना ही लिखना है, क्योंकि इससे आपका कोई लॉस नहीं होता है, बस आपको 1-2 सेंटेंसेस ज़्यादा लिखने पड़ जाते हैं, बट इसको आपका प्रॉफिट बहुत होता है। ठीक है, तो चलिए डिस्कस करते हैं। ये तो हमने बात कर ली कि यूएसएसआर का एक फीचर ये था कि प्राइवेट प्रॉपर्टी यहाँ पे लोगों के पास होल्ड करने की आज़ादी नहीं थी। अब दूसरा, economy was controlled by state. अब ये तो हम शुरू से ही बोलते आ रहे हैं कि जो यूएसएसआर है उसकी जो इकॉनमी है वो सब कुछ यूएसएसआर के स्टेट के द्वारा ओन किया जाता था। मतलब वहाँ के जो सिटीज़न थे उनके पास कोई भी राइट नहीं था कि वो अपनी मर्जी से अगर प्रॉपर्टी ओन करना चाहे, बिजनेस चलाना चाहे, तो वो कैपिटलिस्ट कंट्री की तरह वो नहीं कर सकते थे। तो ये सारा कुछ स्टेट के द्वारा कंट्रोल किया जाता था। नेक्स्ट आप लिख सकते हैं मिलिट्री अलायंस। तो देखिए जो यूएसएसआर था उसका मिलिट्री अलायंस भी था, उस मिलिट्री अलायंस का नाम था वॉर्सो पैक्ट, और ये 1955 में फॉर्म हुआ था। देखिए आप ये पॉइंट ऐसे लिख लीजिए, फिर इसी को सेंटेंस के रूप में लिख दीजिए, जैसे the military alliance of USSR was Warsaw Pact, it was formed in 1955, it was one of the feature of USSR। आप इतना भी लिख देंगे ना तो आपका ये पॉइंट्स कवर हो जाएगा। ओके, तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? नेक्स्ट पॉइंट है Became second world war. Okay, तो देखिए जब हमने देखा था कि जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुआ था तो वर्ल्ड दो भाग में डिवाइड हो गया था, एक था वेस्टर्न वर्ल्ड, एक था ईस्टर्न वर्ल्ड। अब ये जो ईस्टर्न वर्ल्ड था उसमें रूल कर रहा था यूएसएसआर, मतलब कि यूएसएसआर की पावर ही यहाँ पर चलती थी। अब जो वेस्टर्न वर्ल्ड था उसमें यूएसए की पावर चलती थी। अब ये दोनों ही इसको जो यूएस ये जो वेस्टर्न वर्ल्ड है इसको हम फर्स्ट वर्ल्ड बोल देते हैं और यूएसएसआर को हम सेकंड वर्ल्ड बोलते हैं, क्योंकि पूरा पूरा वर्ल्ड सिर्फ इन्हीं दोनों लोगों के बीच में चल रहा था। मतलब ये इसकी आइडियोलॉजी कैपिटलिस्ट थी, इसकी आइडियोलॉजी सोशलिज्म थी, और दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट बने हुए थे, ठीक है। तो उसी में जो यूएसएसआर था वो सेकंड वर्ल्ड पावर बन गया था। दो ही पावर थी हमारे पास, एक तो था यूएसए और एक दूसरा था यूएसएसआर, तो यूएसएसआर दूसरा पावर था, ठीक है। आप ये एक्सप्लेन कर देंगे। अगेन I am repeating, आपको ये सारे पॉइंट्स नहीं लिखने हैं, आपको सिर्फ और सिर्फ मेरे हिसाब से आप मानिए कि आप सेफ रहना चाहते हैं तो कोई भी 6 पॉइंट याद कर लीजिए। आपके टेस्ट में, आपके यूनिट टेस्ट में, आपके एग्जाम में, किसी में भी अगर ये क्वेश्चन 6 मार्क्स का आता है तो 6 पॉइंट्स लिख दीजिए, अगर यही क्वेश्चन 4 मार्क्स का आता है तो 4 पॉइंट्स लिख दीजिए। ओके, तो नेक्स्ट पॉइंट की तरफ देखते हैं, कॉम्प्लेक्स कम्युनिकेशन नेटवर्क। तो यूएसएसआर का जो कम्युनिकेशन नेटवर्क था वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स था, वो बहुत ईजी नहीं था कि हर एक सिटीज़न को समझ में आ जाएगा या फिर क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, ये बहुत कॉम्प्लेक्स था, ये इसकी स्ट्रेंथ थी। ओके, नेक्स्ट है state produced everything from pin to car. अब यहाँ पे जो पिन और कार लिखा हुआ है ये एक्चुअली पिन और कार नहीं है। पिन का मतलब है एक छोटी से छोटी चीज़ भी यूएसएसआर अपनी कंट्री में ही प्रोड्यूस करता था, और पिन से लेकर कार तक, और मतलब कि छोटी से छोटी चीज़ से लेकर बड़ी से बड़ी चीज़ तक, कार यहाँ पे डिनोट कर रहा है कोई बड़ी चीज़ कुछ भी, तो वो छोटी से छोटी चीज़ और बड़ी से बड़ी चीज़ सब कुछ यूएसएसआर अपनी ही कंट्री में प्रोड्यूस करने की कोशिश करता था, और वो करता भी था, कहीं किसी देश से इंपोर्ट नहीं करता था। ओके, सो ये सारे पॉइंट्स से आपको अगेन आपको जो पॉइंट्स अच्छे लग रहे हैं, जो याद हो जा रहे हैं, जो आपको ईजी लग रहे हैं, आप प्लीज़ उन्हीं को याद कीजिए, नोटबुक में नोट डाउन कर लीजिए ताकि जब भी आप पढ़ें तो आपको रिकॉल होता रहे। ओके, सो आप इन सभी फीचर्स में से कोई भी 6 फीचर्स याद कर लीजिए ताकि आप सेफ रहें, 4 मार्क्स में आए तो भी और 6 मार्क्स में आए तो भी। ओके, तो हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पे। देखिए बहुत सारे पॉइंट्स हैं, आप कुछ भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है ensure minimum standard of living. तो यस, ये भी एक फीचर था यूएसएसआर का कि यूएसएसआर ये इंश्योर करता था कि अपनी कंट्री में जितने भी सिटीज़न हैं उनको minimum standard of living provide हो रहा है या नहीं। मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग का मतलब है कि एक जीवन जीने के लिए जो बेसिक नेसेसिटीज़ होती हैं, जो बेसिक ज़रूरतें होती हैं, वो उन सभी को मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। ओके, सो एक फीचर ये हो गया। नेक्स्ट फीचर है it subsidise the basic necessities. अब जो यूएसएसआर था वो अपनी कंट्री के जितने भी सिटीज़न थे उनको बेसिक नेसेसिटीज़ पूरी करता था, जैसे कि एजुकेशन हो गया, जैसे कि फूड हो गया, जैसे शेल्टर हो गया, तो मतलब ये जो भी चीज़ एक जीवन जीने के लिए जितने भी बेसिक नेसेसिटीज़ होती थी वो सब कुछ यूएसएसआर ही उनको प्रोवाइड करता था, कराता था। तो सिटीजन्स को कोई चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं होती थी, मतलब जो प्रेशर होता है लोगों के ऊपर वो उनके ऊपर नहीं था, क्योंकि जो बेसिक नेसेसिटीज़ है वो स्टेट खुद प्रोवाइड कर देता था। नेक्स्ट है नो अनएम्प्लॉयमेंट। यस, शुरू शुरू में आप देखेंगे कि यूएसएसआर इतना पावरफुल और इतना सक्सेसफुल रहा कि इसमें अनएम्प्लॉयमेंट जैसा कोई इशू तो एमर्ज ही नहीं हुआ। लेकिन हालांकि ये बाद में गलत हुआ, मतलब अनएम्प्लॉयमेंट बहुत तेज़ी से फैला यूएसएसआर में, बट शुरू में यूएसएसआर में अनएम्प्लॉयमेंट नहीं था। ठीक है, तो आप इन सभी पॉइंट्स में से कुछ भी लिखिए, कोई भी पॉइंट लिखिए, बस आप उसको रिवाइज कर लीजिए। ओके, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है what were the negative aspects of USSR। अब इसी क्वेश्चन को दूसरी तरह से भी पूछ सकता है, what were the reasons of disintegration of USSR। तो देखिए, जो हमने अभी पहले इन क्वेश्चंस की बात करी, इन पॉइंट्स की बात करी, इस क्वेश्चन में फीचर्स ऑफ यूएसएसआर पूछ रहा था, इसका मतलब इसमें हमने सब कुछ पॉजिटिवली बताया, सारे फीचर्स को हमने पॉजिटिवली बताया। लेकिन जब क्वेश्चन आपको ऐसा है कि उसमें बोले कि नेगेटिव एस्पेक्ट्स बताइए या फिर यूएसएसआर का जो डिसइंटीग्रेशन हुआ था उसके कारण क्या थे, तो जो नेगेटिव एस्पेक्ट्स थे वही उसके कारण भी थे, तो दोनों लैंग्वेज में पूछा जा सकता है, बट इसका आंसर एक ही है। ओके, तो अगेन जब ऐसे क्वेश्चन आएंगे, ये भी क्वेश्चन 4 या 6 दोनों मार्क्स में आ जाते हैं, कई बार ये 4 मार्क्स में भी आते हैं, कई बार ये 6 मार्क्स में भी आते हैं। तो अगेन आपको सबसे पहले आंसर लिखते हैं के साथ ही डिस्क्रिप्शन लिखना है। डिस्क्रिप्शन में कुछ नहीं लिखना, वही सारी चीज़ें हैं। यूएसएसआर का फुल फॉर्म बताइए, Union of Soviet Socialist Republic. आप ये बता दीजिए कि यूएसएसआर का एग्जिस्टेंस रशियन रिवोल्यूशन के बाद हुआ, 1917 में जब रशियन रिवोल्यूशन हुआ तो उसके बाद यूएसएसआर एमर्ज होके आया। अब उसके बाद हेडिंग डालिए एक, नेगेटिव एस्पेक्ट्स are following, या फिर अगर क्वेश्चन ये है कि रीजंस है डिसइंटीग्रेशन के, तो आप ये लिखिए the reasons of integration disintegration are following. अब ये लिखने के बाद आपके पॉइंट्स शुरू हो जाएंगे। अगेन सारे पॉइंट्स आपको नहीं लिखने, नहीं याद करने, आप सिर्फ उन्हीं पॉइंट्स को याद करिए जो आपके लिए ईजी हैं। ओके, तो शुरू करते हैं। पहला है इकोनॉमिक स्टैग्नेशन। देखिए यूएसएसआर में इकोनॉमिक स्टैग्नेशन आ गया था, मतलब उनकी जो इकोनॉमी थी ना वो बूस्ट नहीं हो रही थी, वो आगे उसकी ग्रोथ नहीं हो रही थी, जिसकी वजह से जो सिटीजन्स थे वो गरीब होते जा रहे थे, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ता जा रहा था, जिसकी वजह से वहाँ के लोग बहुत ही ज़्यादा असंतुष्ट हो गए थे गवर्नमेंट से। तो आर्थिक स्थिरता आ गई थी, आर्थिक रूप से वो डेवलप नहीं हो रहे थे, तो पहला कारण यही था। ये नेगेटिव एस्पेक्ट्स भी है और ये रीजंस भी है, इसी की वजह से यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन भी हुआ। ओके, तो अब पढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट है ordinary citizens became more knowledgeable about economic advancement of West. अब ये देखिए, अब यूएसएसआर में जो लोग हैं, यूएसएसआर का खुद तो इकोनॉमिक ग्रोथ हो नहीं रहा, इकोनॉमिक स्टैग्नेशन आ गया, रुकावट आ गई है।
उनकी ग्रोथ नहीं हो पा रही है। और जो वहाँ के लोग थे, यूएसएसआर के जो लोग थे, वो जब वेस्टर्न वर्ल्ड की तरफ देखते हैं, मतलब यूएसए और उसके साथ वाले जो कंट्रीज़ थे उनको देखते हैं, तो उनको समझ में आ जाता है कि यूएसए टेक्नोलॉजी में या ग्रोथ में कितना आगे निकल चुका है। तो वो ये जब देखते हैं तो अपने खुद जब ये वेस्टर्न वर्ल्ड को देखते हैं डेवलप होते हुए, तो ये और भी ज़्यादा अवेयर हो जाते हैं, इनको पता चल जाता है कि जो हमारी कंट्री है वो बैकवर्ड की तरफ जा रही है। ठीक है, नेक्स्ट है सेंट्रलाइजेशन ऑफ अथॉरिटी। यस, आपको ये याद होगा कि जब हम जब यूएसएसआर के फीचर्स की बात करते हैं तो हम उसमें बार बार कहते हैं कि यूएसएसआर की सारी पावर स्टेट ही होल्ड करता था, मतलब स्टेट के पास ही डिसीजन था, क्या करना है क्या नहीं करना है वो सब कुछ स्टेट ही डिसाइड करता था। किसी भी सिटीजन्स के पास, किसी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के पास कोई भी पावर नहीं थी कि वो कोई डिसीजन ले सके। तो इस वजह से जो पावर है ये इसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को क्या बोलते हैं, सेंट्रलाइजेशन ऑफ अथॉरिटी। मतलब कि सारी जो पावर थी वो सेंट्रलाइज्ड हो गई थी, वो सिर्फ एक के हाथ में थी और वो था स्टेट, उसकी गवर्नमेंट, यूएसएसआर की गवर्नमेंट। तो वहाँ पे सारी पावर जाने के बाद लोग इस गवर्नमेंट से असंतुष्ट हो जाते हैं, डिससेटिस्फाइड हो जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है bureaucrats gain more privileges. Okay, तो जब अब इस दौरान युद्ध चल रहा था, ये वो दौर था जिसमें आइडियोलॉजिकल वॉर चल रही थी। कंट्रीज जो हैं वो वेपन से ना लड़के आइडियोलॉजिकल वॉर थी, मतलब ये चाहते थे कि हमारी आइडियोलॉजी ही जीते। तो उसके लिए ऑब्वियसली अभी सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुआ है, उसके बाद इनकी जो इकॉनमी है वो तो पहले ही गिरी हुई है, और उसके बाद भी ये सारी प्रिविलेजेस, सभी तरह की सुविधाएं लोगों को ना देके किसको दे देते हैं, ब्यूरोक्रेट्स को, जो गवर्नमेंट वहाँ पे चल रही थी स्ट्रक्चर्ड वे में, उनको प्रिविलेजेस दे देते हैं। अब इन्हीं से जो यूएसएसआर के जो लोग थे, सिटीजन थे, वो कर देते हैं। तो ये एक ये रीज़न था जिसकी वजह से यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन हुआ। नेक्स्ट रीज़न है रैम्पेंट करप्शन। अभी तक तो जब यूएसएसआर जब सुपर पावर बना हुआ था तो उसमें किसी भी तरीके का करप्शन नहीं हो रहा था, लेकिन जैसे ये सारे डिसीजन लेना वो लोग शुरू करते हैं ना, जैसे अथॉरिटी को सेंट्रलाइज्ड कर देते हैं, सारी पावर स्टेट के हाथ में दे देते हैं, जो अपना पूरा पैसा या हम बोल सकते हैं जो सुविधाएं होती थी वो ब्यूरोक्रेट्स को देने लग गए थे, तो वहाँ पे करप्शन जैसे प्रॉब्लम्स एमर्ज होने लगे थे। अब लोग एक तो इससे जूझ रहे हैं कि उनका ग्रोथ नहीं हो रहा, उनकी इकोनॉमी बूस्ट नहीं हो रही, दूसरा वहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट जैसे कंडीशंस क्रिएट हो रही थी, जिसकी वजह से लोगों का जो विरोध था वो और भी ज़्यादा बढ़ गया। नेक्स्ट पॉइंट है they spend resources in military. Again हमने बात करी कि ये आइडियोलॉजिकल वॉर थी, इन दोनों के बीच में वॉर चल रहा था, लेकिन उस समय पे ऐसा टाइम था कि किसी को नहीं पता था कि कब एक्चुअली वॉर हो जाए। अगर ना ही ईस्टर्न वर्ल्ड को पता था और ना ही वेस्टर्न वर्ल्ड को पता था कि एक्चुअली कब वॉर हो। अगर थोड़ी सी भी चिंगारी निकलती ना तो इन दोनों के बीच में थर्ड वर्ल्ड वॉर होना निश्चित था। तो इसी डर के मारे ये लोग अपनी मिलिट्री को स्ट्रॉन्ग कर रहे थे कि ऑब्वियसली जब वॉर लड़ी जाएगी तो मिलिट्री तो लड़ेगी, और मिलिट्री ही जब स्ट्रॉन्ग नहीं रहेगी तो वहाँ पे वॉर कैसे लड़ा जा सकता है। तो इसी को सही करने के लिए, मतलब जीतने के लिए, वो लोग सारे रिसोर्सेज, अपने सारे पैसे मिलिट्री पे ही खर्च कर देते हैं यूएसएसआर में। नेक्स्ट है प्रेफरेंसेस टू न्यूक्लियर वेपन। अभी हमने बात करी कि वर्ल्ड में थर्ड वर्ल्ड वॉर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे। तो इसी डर के मारे वो सभी कंट्रीज़, मतलब यूएसए भी और यूएसएसआर भी, लेकिन हम तो इसमें यूएसएसआर की बात करें, लेकिन यूएसए भी ऐसे ही कर रहा था। यूएसएसआर सारे अपने जो प्रेफरेंसेस थे, अपने पैसे थे, अपनी कंट्री के जो पैसा था, रिसोर्सेज थे, वो सभी कुछ न्यूक्लियर वेपन को गेन करने के लिए सब कुछ खर्च कर दिए जाते हैं। अब लोगों को यहाँ पे इग्नोर करा जा रहा है। आप देख रहे हैं सारे रिसोर्सेज मिलिट्री पे खर्च किए जा रहे हैं, न्यूक्लियर वेपन पे खर्च किए जा रहे हैं, करप्शन बढ़ रहा है, सारी प्रिविलेजेस ब्यूरोक्रेट्स को दिए जा रही है। तो अभी यहाँ पे लोगों के बारे में कुछ बात नहीं करी है कि लोग यूएसएसआर में लोगों को कैसे ट्रीट करा जा रहा था, क्योंकि ऑब्वियसली जब यूएसएसआर एक कंट्री है जहाँ पे वो रहते थे तो लोगों का भी हक बनता है, लोगों का भी राइट बनता है कि वो उसमें पार्टिसिपेट कर पाए, लेकिन वो नहीं कर पा रहे थे। नेक्स्ट पॉइंट है not fulfil political aspirations of people. अब इन सब के चक्कर में, मतलब न्यूक्लियर पावर को बढ़ाने में, मिलिट्री में ज़्यादा खर्च करने में, ब्यूरोक्रेट्स को ज़्यादा पावर देने के बीच वो ये भूल जाते हैं कि उनको अपनी सिटीजन के प्रति जो ड्यूटीज़ हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, उसको भी फुलफिल करना होता है। लेकिन स्टेट ये भूल जाता है, यूएसएसआर की जो गवर्नमेंट थी वो ये भूल जाती है, जिससे कि लोगों की जो पॉलिटिकल एस्पिरेशंस थी वो पूरी नहीं हो पाती है। अब पॉलिटिकल एस्पिरेशंस क्या होते हैं? देखिए, जब हम किसी गवर्नमेंट को या किसी पार्टी को चूज़ करते हैं, वोट देते हैं, तो हमारी एक एस्पिरेशन होती है, मतलब हमारी इच्छा होती है कि हम जिस गवर्नमेंट को हमने चूज़ किया वो ये करे, या फिर वो एजुकेशन पे काम करे, या जॉब सेक्टर को क्रिएट करने के लिए काम करे, इकोनॉमिक ग्रोथ करे। तो सबकी अलग अलग एस्पिरेशंस होते हैं। तो ये जब एस्पिरेशंस पूरी नहीं होती तो लोग उस पार्टी को या उस गवर्नमेंट को वोट करना छोड़ देते हैं। तो यही हो रहा था यूएसएसआर के साथ, वहाँ के जो लोगों के पॉलिटिकल एस्पिरेशंस थे वो पूरे नहीं हो पा रहे थे। अब लास्ट रीज़न है the policy of Gorbachev failed. अब इस दौरान मिखाइल गोर्बाचेव थे जो यूएसएसआर में रूल कर रहे थे। अब इसी दौरान उन्होंने कहा कि चलो हम चेंजेस लाते हैं, तो उन्होंने दो पॉलिसी निकाली थी जो बहुत फेमस भी है। एक है ग्लासनोस्ट और दूसरी है पेरेस्ट्रोइका। ग्लासनोस्ट और पेरेस्ट्रोइका नाम से उन्होंने दो पॉलिसी निकाली थी। इसमें ये कहते थे कि हम अपनी कंट्री में, मतलब हम अपनी कंट्री के इकोनॉमी में ओपननेस लाएंगे और स्ट्रक्चर्ड तरीके से हम कैपिटलिस्ट आइडियोलॉजी की तरफ थोड़ा थोड़ा करके बढ़ेंगे। लेकिन ये जो गोर्बाचेव ने पॉलिसी निकाली ये भी फेल हो गया। तो ये सारे रीजन थे जिनकी वजह से यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन हो गया। I hope आपको समझ में आया होगा। अगेन इसमें बहुत सारे पॉइंट्स लिखे हुए हैं, आपको सभी पॉइंट्स याद नहीं करने हैं, आपको सिर्फ उतने ही पॉइंट्स याद करने हैं जितने मार्क्स का ये पेपर, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगर आप सेफ रहना चाहते हैं तो आप एटलीस्ट 6 पॉइंट्स तो याद कर लीजिए, ताकि आपको 6 मार्क्स में आए तो भी कोई दिक्कत ना हो, 4 मार्क्स में आए तो भी कोई दिक्कत ना हो। ओके, लेकिन डिस्क्रिप्शन ज़रूर लिखना है। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what are the consequences of disintegration.
अभी तक हमने बात किया कि डिसइंटीग्रेशन हुआ यूएसएसआर का तो उसका रीज़न क्या था। अब हम बात करेंगे ओके डिसइंटीग्रेशन हो गया लेकिन इसका परिणाम क्या निकला पूरे वर्ल्ड पे, ठीक है। अगेन 6 मार्क्स या 4 मार्क्स में ही पूछता है, अगर ये 6 मार्क्स में, ये ज़्यादातर 6 या 4 मार्क्स में पूछता है, ज़्यादातर चांसेस होते हैं कि ये 4 मार्क्स में पूछ दे, लेकिन you never know, ये 6 मार्क्स में भी आ सकता है इसके साथ कुछ और ऐड करके, ठीक है। तो अब डिस्क्रिप्शन में अगेन देखिए 4 मार्क्स और 6 मार्क्स जब भी क्वेश्चन आए किसी भी चैप्टर से आपको सबसे पहले डिस्क्रिप्शन लिखना ही लिखना है। अब डिस्क्रिप्शन में अगेन वही बात है, यूएसएसआर की फुल फॉर्म बताइए, 1917 में ये बना ये बता दीजिए। इसके बाद आप लिखिए consequences of disintegration of USSR are following, उसके कारण, उसके जो परिणाम थे यूएसएसआर के डिसइंटीग्रेशन, उसके परिणाम निम्नलिखित है। पहला परिणाम क्या था, एंड ऑफ कोल्ड वॉर। तो देखिए कोल्ड वॉर 1945 से लेके 1991 तक चलता है, मतलब जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म हो जाता है उसके बाद से कोल्ड वॉर शुरू हो जाता है और वो तब तक चलता है जब तक यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन नहीं हो जाता, और जब यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन होता है तो कोल्ड वॉर ख़त्म हो जाता है। मतलब अब यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन हो गया तो जो ये वर्ल्ड था जो दो खेमों में बटा हुआ था अब ये पूरा एक हो गया ना, क्योंकि यूएसएसआर की पावर तो रही नहीं, तो अब इस पूरे वर्ल्ड पे कौन रूल कर रहा है, यूएसए। अब कोल्ड वॉर खत्म हो गया, अब यूएसए को किसी से लड़ने की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो पहला पॉइंट I hope आपको समझ में आ गया होगा। दूसरा पॉइंट है end of ideological dispute. Okay, तो जो दो आइडियोलॉजिकल डिस्प्यूट चल रहे थे, एक तो यूएसए की चल रही थी और एक था यूएसएसआर। यूएसएसआर की जो आइडियोलॉजी थी वो थी कैपिटलिज्म, ये आपको बताना पड़ेगा, सॉरी सोशलिज्म थी। यूएसएसआर की जो आइडियोलॉजी थी वो सोशलिज्म थी और यूएसए की जो आइडियोलॉजी थी वो थी कैपिटलिज्म। अब इन दोनों के बीच में युद्ध चल रहा था और दोनों कंट्री अपने आप को सही साबित करने में लगी हुई थी। यूएसएसआर ये साबित करना चाहता था कि सोशलिज्म की जो आइडियोलॉजी है वो सबसे बेस्ट है और यूएसए ये साबित करना चाहता था कि जो कैपिटलिज्म की आइडियोलॉजी है वो सबसे बेस्ट है। अब डिसइंटीग्रेशन के बाद यूएसएसआर तो चला ही गया, तो बचा कौन, यूएसए। तो आइडियोलॉजिकल डिस्प्यूट जो था वो ख़त्म हो गया और कैपिटलिस्ट जो आइडियोलॉजी थी वो जीत गई। नेक्स्ट रीज़न है, सॉरी नेक्स्ट कॉन्सिक्वेंस है एंड ऑफ आर्म रेस। तो ये एक तरीके से जो हथियारों की होड़ चल रही थी, आपने देखा भी जब हम यूएसएसआर के डिसइंटीग्रेशन के रीजंस की बात कर रहे थे तो उसमें देखा हमने कि सारे प्रिविलेजेस ब्यूरोक्रेट्स को दी जा रही है, मिलिट्री पे सारा पैसा खर्च करा जा रहा है, लोगों की पॉलिटिकल एस्पिरेशंस को इग्नोर करा जा रहा है, है ना, न्यूक्लियर वेपन में ध्यान दिया जा रहा है कि कितनी ज़्यादा से ज़्यादा न्यूक्लियर वेपन ले आए। तो ये ना एक हथियारों की होड़ हो गई थी जिसका अंत हो गया जब यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन हुआ। तो जैसे ही यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन हुआ, आर्म रेस का जो रेस था, मतलब कि हथियारों की जो होड़ हो रही थी दोनों कंट्रीज़ के, दोनों पावर के बीच, वो ख़त्म हो जाती है। नेक्स्ट है बायपोलैरिटी चेंज इनटू यूनिपोलैरिटी। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि अभी तक क्या था, वर्ल्ड के दो पोल बन गए थे, ठीक है। एक पोल में तो यूएसए रूल कर रहा था, दूसरे पोल में यूएसएसआर रूल कर रहा था। जैसे आप ज्योग्राफी पढ़ते हैं तो आपने उसमें देखा होगा कि अर्थ के दो पोल होते हैं, नॉर्थ पोल और साउथ पोल, और जो एक दूसरे के बिल्कुल ऑपोजिट होते हैं। तो यही सेम कॉन्सेप्ट आप यहाँ भी अप्लाई कर सकते हैं कि यूएसए और यूएसएसआर दो आइडियोलॉजी थी, पूरा वर्ल्ड दो ब्लॉक में डिवाइडेड हो गया था और दोनों की जो आइडियोलॉजी थी वो एक दूसरे के ऑपोजिट थी, ठीक है। तो जो बायपोलैरिटी था, मतलब दो ध्रुव बने हुए थे, दो सुपर पावर बने हुए थे, यूएसएसआर का जैसे ही डिसइंटीग्रेशन होता है ये दो सुपर पावर एक सुपर पावर में कन्वर्ट हो जाता है। मतलब कि बायपोलैरिटी जहाँ पे दो पावर थी वो यूनिपोलैरिटी में कन्वर्ट हो जाती है। पूरे वर्ल्ड का राजा कौन? यूएसए, क्योंकि यूएसएसआर तो हार गया, ठीक है। तो ये थे इसके कॉन्सिक्वेंसेस। नेक्स्ट कॉन्सिक्वेंस की बात करते हैं, कैपिटलिस्ट इकोनॉमी डोमिनेंट। देखिए, जब दो आइडियोलॉजी थी, एक तो था कैपिटलिज्म और एक था सोशलिज्म। अब सोशलिज्म हार गया तो सोशलिज्म तो हार गया, तो पावर किसकी बढ़ी? कैपिटलिज्म की। तो कैपिटलिस्ट जो इकोनॉमी थी वो डोमिनेंट हो गई, मतलब पूरे वर्ल्ड पे उसी का पावर बढ़ गया, ठीक है। नेक्स्ट है emergence to new independent countries. अब जैसे सेकेंड वर्ल्ड, जैसे ही यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन होता है तो जो यूएसएसआर 15 कंट्रीज से मिलके बना था वो सभी अलग हो जाती हैं। अब वो जो अलग होती हैं वो सभी इंडिपेंडेंट होती हैं, वो रशिया के कंट्रोल में या यूएसएसआर के कंट्रोल में नहीं होती हैं, वो सभी इंडिपेंडेंट होती हैं। तो बहुत सारी इंडिपेंडेंट कंट्रीज़ का एमरजेंस होता है। तो ये थे यूएसएसआर के डिसइंटीग्रेशन के कॉन्सिक्वेंसेस। I hope आपको समझ में आया होगा। अगेन आपको सारे लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप जो आपसे जो याद हो जा रहा है ना, आप सिर्फ उन्हीं को याद कर लीजिए, उन्हीं को लिखिए, उन्हीं को याद करिए, उनको बार बार रिवाइज करिए, सो that जब एग्जाम में आए तो आप भूले नहीं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछे जाते हैं। ओके, तो अब बात करते हैं what is shock therapy and its consequences. तो अब हमें बताना है कि शॉक थेरेपी क्या है और उसका परिणाम क्या निकला। देखिए, अगर ये एज it is question आया तो ये 6 मार्क्स में पूछता है, ओके। लेकिन अगर सिर्फ कॉन्सिक्वेंसेस पूछता है तो ये 4 मार्क्स में पूछता है। और ऐसा भी होता है कई बार कि सिर्फ 2 मार्क्स में ही हमें शॉक थेरेपी के बारे में पूछ ले कि शॉक थेरेपी क्या है। आपको समझ में आया? तो इस 6 मार्क्स के क्वेश्चन जब हम डिस्कस करेंगे तो इसमें 4 मार्क्स के क्वेश्चन भी डिस्कस हो जाएगा और इसमें 2 मार्क्स का क्वेश्चन भी कवर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले शॉक थेरेपी क्या है वो समझते हैं। देखिए, जब यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन हुआ तो यूएसएसआर के साथ जितनी कंट्रीज मिल के बनी थी वो सभी अलग अलग देशों में टूट जाती हैं, ठीक है, अलग अलग इंडिपेंडेंट कंट्री बन जाती हैं, ठीक है। तो अब यूएसए क्या करता है, अब यूएसए वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ की हेल्प से इन सभी कंट्रीज़ को फाइनेंशियली हेल्प करता है, मतलब इनको लोन प्रोवाइड करता है, पैसा देता है ताकि अपनी कंट्री को ये नया बना सके। क्यों? क्योंकि ये बिल्कुल ब्रोक हो चुकी थी, मतलब इनके पास इनकी जो इकॉनमी थी वो तो टूट चुकी थी, इनके पास कुछ ना पैसा था और ना ही कोई स्ट्रैटेजी थी कि इनको ये किस तरीके से अपनी कंट्री को आगे बढ़ाएंगे। तो यूएसए इनको वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ के हेल्प से इनको लोन प्रोवाइड करता है और अपनी आइडियोलॉजी के अंदर इनको ले लेता है। इसी चीज़ को हम शॉक थेरेपी कहते हैं। अब हम ये समझते हैं कि इसको शॉक थेरेपी क्यों कहते हैं। देखिए, पहला, it was a painful process of collapse of communism. तो जब यूएसएसआर की जो कंट्रीज़ थी, जो नई नई उभरी थी, वो सभी यूएसए की तरफ आ रही थी। मतलब कौन सी आइडियोलॉजी की तरफ आ रही थी? कैपिटलिज्म। तो कैपिटलिज्म की आइडियोलॉजी की तरफ आ रही थी। तो इसे क्या हुआ, जो सोशलिज्म की जो आइडियोलॉजी थी उसका कोलैप्स हो गया, वो तो बिखर गया ना, वो तो उसका तो अस्तित्व रहा ही नहीं। तो ये बहुत पेनफुल प्रोसेस था। दूसरा, transition from authoritarian socialist system to democratic capitalist system. तो इस प्रोसेस में क्या हो रहा था कि जो कंट्रीज थी वो अथॉरिटेरियन सोशलिस्ट सिस्टम से, देखिए कम्युनिज्म सोशलिज्म के आइडियोलॉजी से सभी कंट्रीज किस तरफ मूव हो रही थी? कैपिटलिज्म की आइडियोलॉजी पे। समझ में आ रहा है? तो जो सोशलिस्ट सिस्टम था यूएसएसआर का, वो अथॉरिटेरियन था, मतलब इसमें बहुत सारी पावर सिर्फ स्टेट को ही थी और लोगों के पास कोई पावर नहीं थी, तो ये इसलिए अथॉरिटेरियन था। तो यहाँ से लोगों का ट्रांसफ़र किधर हो गया था? कैपिटलिज्म की तरफ, ठीक है। तो ये ट्रांजिशन था। अब ये जो ट्रांजिशन करवाया गया ये यूएसए के द्वारा करवाया गया था, और हेल्प किसकी ली गई थी? वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ। मतलब आप जानते हैं कि वर्ल्ड में जो लोन प्रोवाइड करना होता है, मनी से रिलेटेड जो भी इशू होते हैं, वो वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ ही हैंडल करते हैं। तो ये यूएन की जो ब्रांचेज हैं वो यूएसएस जो वो कंट्रीज़ थी, जो न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्रीज़ थी, उनको लोन देती है, फाइनेंशियली हेल्प करती हैं। और इसी की वजह से इनकी जो इकॉनमी थी उसमें ड्रास्टिक चेंज आ जाता है। ड्रास्टिक चेंज मतलब इतनी तेज़ी से चेंज आता है कि थोड़े समय पहले वो सोशलिज्म की आइडियोलॉजी को फॉलो कर रहे थे और एकदम से अब वो कैपिटलिज्म की आइडियोलॉजी को फॉलो करने लग गए। तो उनकी जो इकॉनमी थी उसमें ड्रास्टिक चेंज, बहुत तेज़ी से चेंज आ गया और ये एक शॉक की तरह था, धक्का लगा एक, तो इसीलिए हम इसको बोलते हैं शॉक थेरेपी। I hope आपको शॉक थेरेपी क्या है वो समझ आ गया होगा। ये जो पॉइंट्स लिखे हैं इन्हीं पॉइंट्स को आपको एक्सप्लेन करना होगा। आप इसको अगर स्टोरी के फॉर्म में याद कर लेंगे तो बहुत ईजिली याद हो जाएगा। जैसे पेनफुल प्रोसेस था, ट्रांजिशन हुआ था अथॉरिटेरियन सोशलिस्ट से लेके कैपिटलिज्म की तरफ, और ये करवाया किसके क्या था? वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ के द्वारा, और किसने करवाया था? यूएसए ने करवाया था। इसी और इसमें यह ड्रास्टिक चेंज आ गया था, इसलिए हम इसको शॉक थेरेपी कहते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसके कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में। तो पहला इसका कॉन्सिक्वेंस किसका कि शॉक थेरेपी। जब यूएसएसआर की जो कंट्रीज थी वो कैपिटलिज्म की ओर आई तो उनका परिणाम क्या निकला, ये पढ़ना है हमें। तो पहला है largest garage sale in history. तो देखिए यूएसएसआर में एक लार्जेस्ट गैराज सेल आया, मतलब इसका मतलब क्या आप ये समझिए कि जो यूएसएसआर की जो इकॉनमी थी, मतलब इंडस्ट्रीज़ थी, जो बहुत महंगी महंगी इंडस्ट्रीज़ थी, वो अंडर वैल्यूड हो गई और उनको थ्रू अवे प्राइसेस पे बेचा गया। मतलब ये जो कंट्रीज जो इंडस्ट्रीज़ थी वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव थी, लेकिन औने पौने दामों पे बेच दी गई। समझ में आ गया? इसी को हम बोलते हैं largest garage sale in the history. इतिहास में पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था, ये पहली बार हुआ था जो इतने बड़े लेवल पे जो इकॉनमी थी वो इतनी बुरी तरीके से गिरी थी और जो इंडस्ट्रीज़ थी वो बहुत कम दामों में बेच दी गई थी, तो इसलिए बोलते हैं हम इसको औने पौने दामों में बेचा गया था। सेकंड है decline the value of rouble. तो जो रूबल है वो रशियन करेंसी थी, यूएसएसआर उस समय पे यूएसएसआर की एक करेंसी थी, ठीक है। तो जैसे ही यूएसएसआर की जो पूरी कंट्रीज थी वो कैपिटलिज्म की तरफ, यूएसए की तरफ आ जाती हैं, तो क्या होता है, ये रूबल की वैल्यू गिर जाती है, ठीक है। इसीलिए यहाँ पर इन्फ्लेशन रेट हाई हो जाता है, मतलब यहाँ पे महंगाई बढ़ जाती है, इन्फ्लेशन आ जाता है, महंगाई आ जाती है। अब छोटी से छोटी चीज़ को भी खरीदने के लिए बहुत मात्रा में रूबल दिए जा रहे थे, तब जाके वो ख़रीदा जा रहा था, ठीक है। तो बहुत महंगाई आ गई थी, इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा हो गया था। तो पहला है इतिहास में लार्जेस्ट गैराज सेल आ गया था। दूसरा रूबल की वैल्यू गिर गई थी, और रूबल क्या थी, रूबल यूएसएसआर की करेंसी थी। थर्ड कॉन्सिक्वेंस क्या निकला, old system of socialism welfare destroyed. तो जो सोशलिज्म का जो एक मॉडल था कि हम सोशल वेलफेयर करेंगे, ये जो मॉडल था ये इनका डिस्ट्रॉय हो गया, ये ख़त्म ही हो गया, ठीक है। क्यों? क्योंकि सभी कंट्रीज़ का झुकाव किधर था, कैपिटलिज्म की तरफ। कैपिटलिज्म की तरफ सारी कंट्रीज झुक गई थी, मतलब उसकी तरफ ट्रांसफ़र हो गई थी, इसीलिए सोशल वेलफेयर का जो कॉन्सेप्ट था वो ख़त्म हो गया था। नेक्स्ट है ग्रेट इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़। यही वो दौर था जिसमें यूएसएसआर में इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़ हुई, मतलब कि बहुत ज़्यादा असमानताएं हुई लोगों के साथ, क्योंकि इकॉनमी जो थी उनकी वो आगे बूस्ट नहीं कर रही थी, वो इकोनॉमिकली बैकवर्ड हो गए थे। तो ये आर्थिक रूप से असमानता फैल गया बहुत बड़ी मात्रा में यूएसएसआर में, आर्थिक असमानता वहाँ पर आ गई। सो I hope आपको समझ में आया होगा, ये चार इसके कॉन्सिक्वेंसेज हैं, ठीक है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ये है अरब स्प्रिंग। तो देखिए अरब स्प्रिंग के बारे में कैसा भी क्वेश्चन आए आपको यही सारी चीज़ें लिखनी है। जैसे ये ज़्यादातर 4 मार्क्स में पूछता है, मुझे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आप लोग देखेंगे तो ये 4 मार्क्स में पूछा गया है, ठीक है। तो अरब स्प्रिंग के बारे में आता है तो सबसे पहले अगेन आपको डिस्क्रिप्शन लिखना है। आप डिस्क्रिप्शन में क्या लिख सकते हैं, आप ये बताइए कि 21st century आते आते वेस्ट एशियन कंट्रीज़ में डेमोक्रेसी की जो डिमांड थी ना वो बढ़ गई और उसी के लिए लोगों ने प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया। तो 21st century में वेस्ट एशियन कंट्रीज़ डेमोक्रेसी की डिमांड को लेके बहुत ही ज़्यादा प्रोटेस्ट करने लग गई। अब ये शुरू कब हुआ था? ये हुआ था 2009। दूसरा ये हुआ कहाँ था? तो सबसे पहले ये तुनिशिया में हुआ था, ठीक है। तुनिशिया में ये प्रोटेस्ट शुरू होता है और फिर बाद में ये दूसरी कंट्रीज़ में भी फैल जाता है, ठीक है। अब ये जो स्ट्रगल था, ये जो अरब स्प्रिंग नाम से जो स्ट्रगल है वो किस चीज़ के अगेंस्ट था, मतलब क्या डिमांड रखी जा रही थी, क्यों ये प्रोटेस्ट? तो पहला था करप्शन, कंट्री में करप्शन बहुत ज़्यादा हो गया था तो इन लोगों ने करप्शन के अगेंस्ट में डिमांड उठाया। अनएम्प्लॉयमेंट रेट बहुत ज़्यादा बढ़ गया था और पॉवर्टी, तो ये जो सोशल डिस्पैरिटीज़ आ रही थी, तो ये जो सोशल डिस्पैरिटीज़ आ रही थी तुनिसिया में, तो उसी की वजह से ये स्ट्रगल शुरू करा गया। और ये शुरू कब किया गया था? 2009 में, ये आप याद रखिएगा। अब इसी स्ट्रगल को हम पॉलिटिकल मूवमेंट के नाम से भी जानते हैं, मतलब अरब स्प्रिंग को हम पॉलिटिकल मूवमेंट के नाम से भी जानते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए करप्शन की डिमांड इन्होंने रखी, इसको हटाने की बात करी, अनएम्प्लॉयमेंट रेट को कम करने की बात करी, पॉवर्टी को हटाने की बात करी गई, तो ये एक तरीके से ये पॉलिटिकल मूवमेंट है, ये पॉलिटिकल डिमांड कर रहे हैं इन लोगों से, ठीक है, तो इसीलिए हम इसको पॉलिटिकल मूवमेंट भी कहते हैं। नेक्स्ट इसके बारे में क्या आप याद कर सकते हैं, अब ये जो स्ट्रगल था अरब स्प्रिंग, उसका रीज़न क्या था, ये अरब स्प्रिंग हुआ क्यों था? तो ये इसलिए हुआ था क्योंकि वहाँ पे ऑटोक्रेटिक डिक्टेटरशिप चल रही थी। ऑटोक्रेटिक डिक्टेटरशिप क्या होता है? डिक्टेटरशिप होता है तानाशाही, इसको हिंदी में बोलते हैं तानाशाही। मतलब जब सारी पावर किसी गवर्नमेंट का एक व्यक्ति के पास आ जाए, मतलब सारे वर्ल्ड कंट्री की सारी पावर, डिसीजन मेकिंग करने की सारी पावर जब स्टेट किसी गवर्नमेंट के एक पर्सन के पास, व्यक्ति के पास आ जाती है, तो हम उसको बोलते हैं ऑटोक्रेटिक डिक्टेटरशिप। तो इसी ऑटोक्रेटिक डिक्टेटरशिप की वजह से वहाँ के जो लोग थे वो बहुत ज़्यादा परेशान थे, करप्शन जैसे, अनएम्प्लॉयमेंट जैसे, पॉवर्टी जैसे प्रॉब्लम्स झेल रहे थे। तो इसी कारण इन्होंने ये डिक्टेटरशिप के अगेंस्ट में आवाज़ उठाई और डेमोक्रेसी लाने की डिमांड करी, ठीक है। इनकी जो डिमांड थी वो एक थी डेमोक्रेसी की स्टैब्लिश करना। अब तुनिसिया में अभी हमने बताया कि तुनिसिया में सबसे पहले डेमोक्रेसी की डिमांड शुरू होती है, सब वहाँ पे डिमांड करते हैं कि डेमोक्रेसी लाया जाए, डिक्टेटरशिप हटा के। जब तुनिसिया में ये शुरू होता है तो उसके बाद से जो दूसरे मुस्लिम डोमिनेटेड अरब कंट्रीज़ थी वहाँ पे भी सेम डिमांड होने लग गई, मतलब प्रोटेस्ट वहाँ पे भी बढ़ने लग गया, ठीक है। जैसे कि येमेन, लीबिया, सीरिया, बहरीन, तो ये सभी कंट्रीज़ में तुनिशिया के बाद प्रोटेस्ट शुरू हो गया था। आप इस मैप की हेल्प से समझिए, जैसे ये देखिए तुनिशिया, जब यहाँ पे प्रोटेस्ट शुरू होता है उसके बाद लीबिया में भी शुरू हो जाता है, आप उसके बाद देखेंगे कि बहरीन में भी प्रोटेस्ट शुरू हो जाता है, सीरिया में प्रोटेस्ट शुरू हो जाता है। इस तरीके से करके अलग अलग इराक में प्रोटेस्ट शुरू हो जाता है, येमेन में प्रोटेस्ट शुरू हो जाता है। तो इस तरीके से जब यहाँ पे तुनिशिया में शुरू होता है उसके बाद में जो नॉर्थ अफ्रीका की जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पे भी इस तरीके से प्रोटेस्ट शुरू हो जाता है। So that was for today. I hope आपको समझ में आया होगा। आप अगर अरब स्प्रिंग के बारे में आता है तो आप इनमें से 4 से 5 पॉइंट ज़रूर लिखिए, आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। बट येस, आपको पैराग्राफ में नहीं लिखना है, आपको हमेशा पॉइंट्स में ही आंसर लिखना है। अगर आप पॉइंट्स में ही आंसर लिखेंगे तो आपके मार्क्स ज़्यादा मिलने के चांसेस होते हैं, ठीक है। सो I hope आपको समझ में आया होगा। If you like that video so please hit the bell icon and subscribe the channel. Thank you so much.